हेलो गाइज, आज के इस लेक्चर में हम लोग डिटेल्स में डिस्कस करेंगे manufacturing process of cement. Cement का मैन्युफैक्चर कैसे होता है इंडस्ट्री में, उसके रिगार्डिंग हम लोग डिटेल्स में डिस्कस करेंगे। और लास्ट लेक्चर में हमने डिस्कस कर दिया था कि क्या क्या कंस्टिट्यूएंट इसमें मिलाया जाता है और Cement होता क्या है, और भी बहुत सारे बिल्डिंग मटेरियल का लेक्चर्स के बारे में हमने लास्ट लेक्चर में डिस्कस कर दिया है। तो आज हम लोग डिटेल्स में डिस्कस करेंगे manufacture of cement. सबसे पहले आपको बता दें कि Cement का मैन्युफैक्चरिंग कैसे होता है। Cement का मैन्युफैक्चरिंग Raw material को ग्राइंडिंग किया जाता है। इस Raw materials में हमारा आता है कैल्सेरियस एंड आर्जिलेसियस मटेरियल, जिसमें सिलिका कंटेंट भी रहता है, एलुमिना रहता है एंड आयरन ऑक्साइड भी रहता है। तो इन सब कंटेंट को क्या करते हैं, कैल्सेरियस एंड आर्जिलेसियस मटेरियल के साथ मिक्स करते हैं एंड ये Raw material को ग्राइंडिंग करते हैं। और इसके बाद इसको मिक्स करते हैं। मिक्स करने के बाद सर्टेन प्रोपोर्शन, तो सर्टेन प्रोपोर्शन में क्या होता है, Tricalcium silicate होता है जो कि 40% यूज किया जाता है, और Di calcium silicate होता है जो सर्टेन प्रोपोर्शन की बात कर रहे हैं हम लोग, तो उसमें di calcium silicate 32% content मिलाया जाता है, मिक्स किया जाता है, ग्राइंडिंग किया जाता है। Tricalcium aluminate 10.5% and tetra calcium aluminoferrite 9% इसमें मिक्स किया जाता है। इसके बाद इसको जो सर्टेन प्रोपोर्शन रहता है, इसको एक लार्ज रोटरी किलन में क्या किया जाता है कि टेम्परेचर जो रहता है उसमें पंद्रह सौ, बारह सौ से पंद्रह सौ डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर इसको बर्न किया जाता है, मीन्स गर्म किया जाता है, गर्म किया जाता है। और जब मटेरियल को सिंटर्स एंड पार्शियली फ्यूज किया जाता है तो ये सारा प्रोसेस जो हम लोग बर्निंग करते हैं 1200 से 1500 डिग्री सेल्सियस पर, तो इसको हम लोग क्लिंकर बोलते हैं। और क्लिंकर में जब ये सारा प्रोसेस हो जाता है, मिक्सिंग ग्राइंडिंग आफ्टर, इसके बाद 1200 से 1500 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पे जब इसको क्लिंग किया जाता है, बर्न किया जाता है, इसके बाद इसको क्लिंकर को ठंडा किया जाता है और ठंडा करने के बाद फाइन पाउडर में इसको जिप्सम एडेड जो हमारा प्रोडक्ट तैयार होता है, तो उसको जो रिजल्ट प्रोडक्ट होता है उसको हम लोग कॉमर्शियल पोर्टलैंड Cement बोलते हैं। तो उसको ग्राइंड करके और पूरा एकदम फाइन पाउडर के फॉर्म में तैयार किया जाता है। तो जब इसका प्रिपरेशन हो जाता है तो ये क्या कहलाता है हमारा कॉमर्शियल पोर्टलैंड Cement. और इस टाइप से इसका प्रिपरेशन इंडस्ट्री में किया जाता है। तो इसमें बहुत सारे कंस्टिट्यूएंट भी मिलाया जाता है, जैसे हमने ये बतलाया, तो इसमें जो हम लोग बतलाए तो ये grinding calcareous and argillaceous materials के फॉर्म में इसका यूज किया जाता है। लेकिन Cement में एक्चुअली बहुत ऐसा कंस्टिट्यूएंट रहता है, जो कि हमने लास्ट लेक्चर में भी डिस्कस कर दिया, जैसे lime, silica, alumina, iron oxide, magnesium oxide, sulphur trioxide, alkalis, ये सब का परसेंटेज कितना रहता है इसके बारे में भी हमने लास्ट लेक्चर में डिस्कस कर दिया। तो आपको समझ में आ गया होगा कि मैन्युफैक्चरिंग कैसे होता है Cement का इंडस्ट्री में। तब हम लोग लैंग्वेज में देखते हैं। The manufacture of cement consists of grinding the raw material, calcareous and argillaceous stones containing silica, alumina and iron oxide. तो जब भी Cement का मैन्युफैक्चर किया जाता है तो इसको ग्राइंडिंग किया जाता है Raw material का, और Raw material के फॉर्म में क्या होता है, कैल्सेरियस एंड आर्जिलेसियस स्टोन्स रहता है, जिसमें कि silica, alumina and iron oxide containing किया जाता है। And mixing the intimately in a certain proportion. तो सर्टेन प्रोपोर्शन में क्या होता है, Tricalcium silicate रहता है जो कि फोर परसेंट होता है, फोर्टी परसेंट होता है, और Di calcium silicate होता है जो कि थर्टी टू परसेंट होता है। Tricalcium aluminate ten point five percent and tetra calcium aluminoferrite nine percent होता है, जो सर्टेन प्रोपोर्शन होता है। It is then burnt in a large rotary kiln at a temperature of about fifteen hundred degree Celsius, और बारह सौ से पंद्रह सौ डिग्री सेल्सियस पर इसको गर्म किया जाता है, किलन बर्निंग किया जाता है। और जब इसको बर्न किया जाता है तो ये मटेरियल जो होता है sinters and partially fuse into balls known as clinker. तो ये सारा प्रोसेस क्या कहलाता है, जब इसको बर्न किया जाता है किलन बर्निंग, तो ये सारा प्रोसेस क्या कहलाता है, क्लिंकर। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, क्लिंकर। और जब क्लिंकर हो जाता है कंप्लीट तो क्लिंकर को कूल्ड किया जाता है और ग्राउंड सरफेस पे लाया जाता है, और उसको जो मटेरियल हमारा प्रोड्यूस हुआ और इसको फाइन पाउडर के फॉर्म में बना दिया जाता है। Material when the material sinters and partially fuse into balls known as clinker, the clinker is cooled and ground to fine powder with some gypsum added and the resulting product is the commercial product cement. तो जिप्सम किस लिए मिला जाता है कि जल्दी सेट ना हो, जितना टाइम जो इनिशियल सेटिंग टाइम को बढ़ाने के लिए हम लोग जिप्सम को ऐड करते हैं। तो आपको समझ में आएगा कि Manufactur of Cement क्या होता है। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट डिस्कस करते हैं द क्लिंकर इज कूल्ड। इसके बाद क्या कहते हैं, जब क्लिंकर कूल्ड आता है ground to fine powder with some gypsum added and the resulting product is the commercial Portland cement. The calcium sulfate in the form of gypsum usually 1 to 3% is added in order to lengthen the initial setting time of cement. और क्लिंकर को ठंडा होने के बाद इसमें एक से दो परसेंट जिप्सम ऐड किया जाता है जो कि इसका सेटिंग टाइम को बढ़ा देता है, नहीं तो क्विक सेटिंग होना स्टार्ट हो जाएगा। मीन्स जिस शेप एंड साइज़ में हमको कंक्रीटिंग करना है या फिर जिस शेप एंड साइज़ में हमको वर्क करना है उस शेप एंड साइज़ में नहीं हो पाएगा। तो इसलिए हम लोग एक से दो तीन परसेंट यूजुअली मिक्स कर देते हैं जिप्सम। नेक्स्ट देखते हैं the calcium clinker consist of following major compounds. तो क्या क्या मेजर कंपाउंड्स रहता है जो हम लोग अभी डिस्कस किए कि सर्टेन प्रोपोर्शन में रहता है। तो सर्टेन प्रोपोर्शन में क्या रहता है, Tricalcium silicate forty percent, calcium silicate thirty two percent, tricalcium aluminate ten point five percent and tetra calcium aluminoferrite नौ परसेंट। तो इन सब का काम क्या है, जब सीमेंट को सेटिंग या हार्डनिंग करना रहता है तो ये हाइड्रेशन एंड हाइड्रोलाइसिस किया जाता है कंपाउंड को, जो मटेरियल हमारा प्रोड्यूस हुआ तो इसमें पानी डाला जाता है तब भी ये सेट होता है और हाइड्रोलाइसिस किया जाता है, तो फिर इसका जो ओरिजिनल शेप एंड साइज रहता है उसमें ये सेट हो जाता है। तो ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट जो सीमेंट में दिया जाता है तो उसका जो है वो सीमेंट को बेटर बनाता है। Tricalcium aluminate and tetracalcium aluminoferrite compounds are responsible for the initial setting time of cement. ये initial setting time of cement को बढ़ाने के लिए इसका, इस मटेरियल का यूज किया जाता है। तो गाइज आपको समझ में आ गया होगा कि सीमेंट का प्रोडक्शन कैसे होता है, मैन्युफैक्चरिंग कैसे होता है। तो आज के लेक्चर में इतना ही, फिर नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।